हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Yash Classes में। सर्वप्रथम आप सभी को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे राष्ट्रीय संगठन और उनके मुख्यालयों को, Indian organisation and their headquarters, वो कहाँ कहाँ पर स्थित हैं, इनके बारे में बात करेंगे, जो कि मुख्य हमारे राष्ट्रीय संगठन है, अक्सर परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। सर्वप्रथम है हमारा इसरो का मुख्यालय जो है वो बेंगलुरु में है, जो कि कर्नाटक की राजधानी है। इसरो का पूरा नाम क्या है? भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान। इसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनसठ को की गई थी। डीआरडीओ का मुख्यालय नई दिल्ली में है। डीआरडीओ को हम रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के नाम से जानते हैं। इसकी स्थापना भी उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई थी। भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय मुंबई में है। इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 को की गई थी। ध्यान रखिएगा, भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय आप कभी नई दिल्ली मत लगाइएगा। नीति आयोग का मुख्यालय ये नई दिल्ली में है। इसकी स्थापना 1 जनवरी 2015 को की गई थी। कृषि एवं ग्रामीण मंत्रालय, ग्रामीण विकास बैंक, जिसको हम नाबार्ड कहते हैं, इसका भी मुख्यालय मुंबई में है। जो भी बैंक हैं वित्त से संबंधित है, अधिकतर के मुख्यालय जो है वो मुंबई में है। राष्ट्रीय आवास बैंक, इसके मुख्यालय नई दिल्ली में है। स्थापना इसकी 9 जुलाई 1988 को की गई थी, राष्ट्रीय आवास बैंक का। ईडी का मुख्यालय, जिसको हम बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण बोलते हैं, इसका मुख्यालय हैदराबाद में है, जो कि तेलंगाना में है। स्थापना इसकी 1999 में की गई थी। सेबी का मुख्यालय भी जो है ये मुंबई में है, मुंबई महाराष्ट्र में है। सेबी को जो है भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड के नाम से जानते हैं। 12 अप्रैल 1988 को इसकी स्थापना की गई थी। सिडबी की स्थापना, सिडबी भारतीय लौह उद्योग विकास बैंक को कहते हैं। इसकी जो है मुख्यालय वो लखनऊ उत्तर प्रदेश में है। स्थापना 2 अप्रैल 1990 को की गई थी। ट्राई भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण, जिसे हम ट्राई के नाम से जानते हैं, इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। स्थापना 20 फरवरी उन्नीस सौ सत्तानवे को। भारतीय मानक ब्यूरो का मुख्यालय जो है ये भी नई दिल्ली में है। स्थापना 23 सितंबर दिसंबर उन्नीस सौ छियासी। बीसीसीआई का मुख्यालय भारतीय cricket control board of India, भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड, इसका मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। स्थापना 19 सितंबर 1928 को की गई थी, आज़ादी से पहले ही क्रिकेट बोर्ड है हमारे यहाँ। भारतीय खाद्य संरक्षण एवं मानक प्राधिकरण का मुख्यालय, जिसे F S S A I कहते हैं, इसका मुख्यालय खाद्य भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण का नई दिल्ली में है। स्थापना 5 सितंबर 2008।
National association of software and services companies का मुख्यालय, इसका भी मुख्यालय नई दिल्ली में है। 1988 में इसकी स्थापना की गई थी। भारतीय औद्योगिक वित्त निगम का मुख्यालय नई दिल्ली, 1 जुलाई 1948 को स्थापना की गई थी। National securities of depository depository limited, जिसे हम एनएसडीएल कहते हैं, इसका मुख्यालय मुंबई में है। पैन कार्ड जो है यही जारी करता है। सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विसेज का मुख्यालय मुंबई में है। भारतीय जीवन बीमा निगम एलआईसी का मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। स्थापना 1 सितंबर 1956। हिंदुस्तान पेट्रोलियम निगम लिमिटेड, तो इसका मुख्यालय भी मुंबई महाराष्ट्र में है। इसकी स्थापना हिंदुस्तान पेट्रोलियम की 1974 में की गई थी। ओएनजीसी की स्थापना भारत सरकार की सरकारी कंपनी है जो कि हमारी गैस तथा तेलों को पता लगाती है भारत की भूमि पर। तो इसका जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में है। स्थापना 14 अगस्त 1956 में किया गया था। ओएनजीसी का फुल फॉर्म है तैल एवं प्राकृतिक गैस निगम। भारतीय निर्वाचन आयोग का मुख्यालय नई दिल्ली में है। स्थापना 25 जनवरी 1950 को की गई थी, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का। भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक मुख्यालय जो भी सरकार से संबंधित हैं ये भी नई दिल्ली में है, कैग बोलते हैं इसे हम। सीबीआई का मुख्यालय नई दिल्ली, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो। भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग मंडल का मुख्यालय नई दिल्ली, स्थापना 1920 को की गई थी। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र जो है वो तिरुवनंतपुरम केरल में है, मुख्यालय भी यही है। 21 नवंबर उन्नीस को इसकी स्थापना की गई थी। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड की मुख्यालय नई दिल्ली। केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड का मुख्यालय भी नई दिल्ली में है, स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ चौंसठ। भारतीय बैंक संघ का मुख्यालय मुंबई में है, स्थापना 26 सितंबर 1946। आपसे हमने बताया जो भी बैंकों से संबंधित है अधिकतर वो मुंबई में है, क्योंकि ऐसे आप याद रख सकते हैं कि वो हमारी वित्तीय राजधानी या औद्योगिक राजधानी है। भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ जिसे हम फिक्की कहते हैं, इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है, स्थापना 1927। बार्क का मुख्यालय भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र, ये ट्रॉम्बे में है, मुंबई में जो ये स्थित है। स्थापना भाभा परमाणु अनुसंधान का 3 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को किया गया था।
मुंबई स्टॉक एक्सचेंज का मुख्यालय बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज हम बोलते हैं। बीएसई इसका मुख्यालय जो है मुंबई महाराष्ट्र में है। स्थापना 9 जुलाई 1875 को किया गया था इस स्टॉक एक्सचेंज का। तथा नेशनल स्टॉक एक्सचेंज भी जो है वो मुंबई महाराष्ट्र में भी मुख्यालय है। आप इसको दिल्ली मत लगाइएगा नेशनल से, कि बॉम्बे जो है वो मुंबई में है, आप जानते ही हैं। नेशनल जो है वो दिल्ली में नहीं, वो भी मुंबई में ही है। UIDAI का मुख्यालय नई दिल्ली में है। स्थापना 28 जनवरी 2009 को की गया था मनमोहन सरकार की कार्यकाल में। भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के बोलते हैं, ये जो है हमारा आधार कार्ड को जारी करता है। Indian farmers fertilisers cooperative limited IFFCO की मुख्यालय नई दिल्ली में है। स्थापना 3 नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ को किया गया था। बीएसएफ का मुख्यालय नई दिल्ली में है। एक दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को मुख्यालय किया आ, इसका स्थापना किया गया था। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, जिसको हम सीआईएसएफ बोलते हैं, इसका मुख्यालय भी नई दिल्ली में है। स्थापना 10 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर को। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ बोलते हैं, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स का मुख्यालय नई दिल्ली में है। स्थापना 27 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को किया गया था। आईटीबीपी भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस का मुख्यालय, इसका मुख्यालय भी नई दिल्ली में है। स्थापना 24 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ। ध्यान दीजिएगा, अधिकतर जो भी हमारे सुरक्षा से रिलेटेड गार्ड्स का मुख्यालय है तो उनका मुख्यालय जो है नई दिल्ली में ही है। एनएसजी का हेडक्वार्टर भी जो है वो नई दिल्ली में ही है, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड। वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद का मुख्यालय नई दिल्ली। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण का मुख्यालय जो है वो कोलकाता में है। मोस्ट इम्पोर्टेंट, अक्सर ये भी पूछा जाता है क्योंकि ये कोलकाता में स्थित है। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण, geographical survey of India India बोलते हैं। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का मुख्यालय मुंबई में है, मुंबई महाराष्ट्र। एक जुलाई 1955 को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी। पीएनबी की मुख्यालय, पीएनबी का जो है वो नई दिल्ली में है। इसका स्थापना 19 मई अठारह सौ चौरानवे को किया गया था। सबसे पुराना बैंक है पंजाब नेशनल बैंक। आईसीआईसीआई का मुख्यालय भी मुंबई में है। स्थापना 5 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे। एचडीएफसी का मुख्यालय भी मुंबई में है। आज की क्लास में बस इतना ही। आपको हमारा क्लास कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। एक बार फिर से आप सभी को नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएँ। आप सभी जो है इस वर्ष अपने मुकाम को ज़रूर हासिल कीजिएगा। और आपको हमारी क्लास कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे हम आपको नई अपडेट्स देते रहें। चैनल नया है तो आप सभी के सहयोग ज़रूर चाहिए हमें, जिससे हमारा भी उत्साहवर्धन हो। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जो अभी तक हमारे साथ जुड़े रहे। धन्यवाद आप सभी का।